गुलाब जल से धोया जाताता राजवा देते थे तोपों की सलामी सुबेदार मला राव हुलकर ने 1728 में की थी शुरुआत अनुटे धंग से पांच दिन मनाते थे हुली का रंगारंग पर इन दोर में हुली का धेन की हुलकर कालिन परंपरा जो आज तक कायम है परंपरा अनुसार सबसे पहले राजवड़ा में हुली का धेन होता है इसमें नगर भर की कई हुली का धेन उस्सल समिति के करता धरताओं के साथ नागरिक शामिल होते हैं कि अंगार अनुसार स्थस्थड़ा ऐस्फटर काजना इन प्रणावड़ा तक का धेन हुली का अनुसार का भर यूब तक यूब तक का धूब तक बावड़ाखं होलकर कालीन होलिका द्यहन को नगर वासियों में विशिश आस्ता और विश्वास है होली का द्यहन की शुरुवात संस्तापक सुवेदार मलाराव होलकर ने सत्रा सो अठाइस में की थी आस्ताइस प्लाइस आस्ताइस प्लाइस की शुरुवाद आस्ताइस कर दो कर दो कर दो कर दो उनके समय होलिका का पर्व अनुठे डंग से मना जाता था पांच दिन चलने वाले इस पर्व के लिए गुलाब जल से राजवाडे को दोया जाता था और होलिका को लकडी त्यूवर की संटी गोबर के कंडो और घास पुस से सजाया जाता था पंच रंगी नाडे और सबेद सूथों से लकडियों को बांदा जाता था गोबर से बने छोटे छोटे छोलनों की माला पाहनाई जाती थी करा दोरे से डागे के दोलख रढादा थाहनाई झा जाता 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 कर दो कर दो कर दो कर दो यहीं से अगनी ले जाकर गरों और मौलों में उली का देन किया जाता है कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो आप सभी को होली की बहुत बहुत शुब कामना है कर दो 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 कर